आई पी सी की धराएं और सजाएं इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कौन सी अपराध करने पर क्या धारा लागू होता है और इसकी सजा क्या होती है चलिए स्टार्ट करते हैं हत्या करना यदि कोई ये अपराध करता है तो इस पर 302 धारा लागू होता है और इसकी सजा आजीवन कारावास या फांसी होती है गैर इरादतन हत्या यदि कोई ये अपराध करता है गैर इरादतन हत्या तो इस पर 308 धारा लगाय जाता है और इसकी सजा तीन वर्ष की होती है आत्महत्या का प्रियत करना यदि कोई ये अपराध करता है तो इस पर 309 धारा लागू होता है और इसकी सजा एक वर्ष की होती है ठगी करना यदि कोई ये अपराध करता है तो इस पर 310 धारा लागू होता है और इसकी सजा आजीवन कारावास होता है गर्भपात करवाना यदि कोई ये अपराध करता है गर्भपात करवाता है तो इस पर 312 धारा लागू होता है और इसकी सजा तीन वर्स की होती है जान बुझकर चोट पहुंचाना यदि कोई ऐसा अपराध करता है तो इस पर 323 धारा लागू होता है और इसकी सजा एक वर्ष की होती है हमला करना यदि कोई हमला करता है यदि कोई इस प्रकार की अपराध करता है तो 351 धारा लागू होता है और दो वर्स की सजा होती है अपहरण करना यदि कोई ये अपराध करता है तो इस पर धारा 362 लागू होता है और इसकी सजा 7 वर्स की होती है इस्तरी का अपहरण करना यदि कोई ये अपराध करता है तो 363 धारा लागू होता है और इसकी सजा साथ वर्स और दंड भी दिया जाता है बिवाह अपहरण या इस्तरी को बिवाह के प्रियत्र करना यदि कोई ये अपराध करता है तो 306 छट की धारा लागू होती है और इसकी जो सजा होती है चार वर्स की होती है और 3000 रुपे का यहाँ पर आपको पैसा भी दाय जुर्माना बलतकार करना यदि कोई ये अपराध करता है तो इस पर 376 धारा लागू होती है और इसकी सजा 10 वर्स या आजीवन होती है चोरी करना यदि कोई चोरी करना ऐसा अपराध करता है तो 789 धारा लागू होती है और इसकी सजा 3 वर्स की होती है लूट डकैती यदि कोई ये अपराध करता है तो 392 धारा या 395 धारा लागू होती है और इसकी सजा अधिक्तम 10 वर्ष की होती है डकैत के समय हत्या यदि कोई ऐसा अपराध करता है तो 396 धारा लागू होता है और इसकी सजा 10 वर्ष या अजीवन होती है चल करना या धोखा देना यदि कोई ऐसा अपराध करता है तो 417 धारा लागू होती है और इसकी सजा एक वर्स की होती है तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसे लगा केमेंट बाक्स में जरूर बताएगा वीडियो पसंद आए तो वीडियो का आप लाइक कर दीजेगा और नए है चैनल पर चलनों को आप सब्सक्राइब कर लीजेगा दोस्तों